तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि एजेंट लोग हमें मेडिकल कराने के लिए मजबूर कैसे करते हैं और हमारा मेडिकल कैसे कराते हैं। और आप लोग देखते होंगे कि कहीं पे वांट निकला है फेसबुक पे, कहीं पे भी किसी कोई आपको बोल देगा कि हाँ आप इस ऑफिस में जाओ, जाके मेडिकल कराओ तो आपका वीज़ा आ जाएगा। एक्चुअली में ये सब क्या है ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, पूरी बात बताता हूँ, तो आप बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में।
Jawaid Vlog में आपका स्वागत है। आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए।
हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे से होंगे। Welcome है मेरे Jawaid Vlog YouTube channel में। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और अपने भाई को पेज लाइक करें, फेसबुक पे फॉलो करें या इंस्टाग्राम पे लाइक करें। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले मैं बोलूंगा कि अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो यहाँ पे ये बटन है, देखो यहाँ पे आई बटन है, यहाँ पे लिंक आ रहा है, तो आप यहाँ पे जाकर के क्लिक करके ये वाला वीडियो पहले आप देख लीजिए, इसके बाद ये वाला वीडियो आप देखिए तो ये वीडियो आपके लिए बेहतर होगा। और जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है बाहर के दुनिया की बात और इंडिया के दुनिया की बात कि एजेंट लोग हमसे धोखा कैसे करते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमें मालूम पड़ता है किसी रिश्तेदार से, फेसबुक से या किसी रिलेशन वाले से या कोई भी दोस्त बोल देता है कि हाँ जावेद भाई आपको ड्राइविंग में जाना है, जावेद भाई आपको सिक्योरिटी में जाना है, सिक्योरिटी, प्लम्बर, एनी कोई सा भी काम का वीज़ा वीज़ा नहीं आता है। वो रिक्वायरमेंट आती है कि इतने आदमी की ज़रूरत है, इतने आदमी की ज़रूरत है, ये हेल्पर चाहिए, वो हेल्पर चाहिए। तो ये स्कैम क्या है? ये बहुत बड़ा स्कैम है एजेंट लोगों का और मेडिकल वालों का बहुत बड़ा स्कैम है। अब आप सुनो, एजेंट लोग क्या करेंगे, आपको मजबूर क्या करेंगे। सबसे पहले आप जब उससे कॉल करके बात करोगे, हाँ जी सर क्या है नहीं है, आप ऑफिस में गए, इंटरव्यू दिए, आपको बोलेगा हाँ आप फलाना जगह ऑफिस में जाएंगे, आप इंटरव्यू देंगे। दिल्ली मुंबई हरियाणा, दिल्ली मुंबई हैदराबाद हो या केरला, कहीं भी, किसी भी जगह भाई, किसी भी जगह, ये सिर्फ इंडिया का नहीं है, सब जगह का, जहाँ जहाँ से लोग आते हैं, बांग्लादेश, ठीक है, सब जगह से लोग, सब जगह का ये सिस्टम है, ठीक है, सब जगह एक जैसा ही है। ये नहीं कि हम दिल्ली में अलग है, मुंबई में अलग है, सब जगह के जो एजेंट लोग बैठे हुए हैं, सब जगह लोग चूना लगाते हैं। और यहाँ पे आने के बाद बहुत लोगों से मैं मिला हूँ, बात करता हूँ, तो मेरे को महसूस हुई ये बहुत सारी चीज़ें, और मैं देखता भी हूँ, फेसबुक पे भी देखता हूँ, बहुत सारे पोस्ट पोस्ट देखता हूँ।
तो सबसे पहले मैं माफ़ी चाहूँगा कि मेरा कभी-कभी बोलने का लाइन बदल जाता है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि स्क्रिप्ट किया हुआ है नहीं, मैंने लिखा हुआ तो है नहीं, जो मेरे माइंड में है और मेरे मुंह में जो आ रहा है मैं बोल रहा हूँ बिना रुके हुए। तो थोड़ा सा माफ़ करना आप लोग, गलती हो जाए तो प्लीज़ माफ़ करना, ठीक है। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो आप लोग, ठीक है। तो मैं बता रहा हूँ आपको कि एजेंट लोग क्या करते हैं, जब आप उनसे कॉल करोगे, बात करोगे कि हमको पेंटर के काम में जाना है, तो बोलेगा हाँ मेरे पास वीज़ा है, आप जल्दी से जल्द आ जाइए और अपना मेडिकल कराइए। आप यूपी में किसी भी कोने में हो, गांव में हो, कहीं भी हो, आप मुंबई पहुंच गए, दिल्ली पहुंच गए, मेडिकल करा लिए, समझ गए ना। उसने क्या करा, आपको बोला कि ऐसी ऐसी बात है, हाँ दो हज़ार रियाल सैलरी है और आपका जो है काम पचास साठ हज़ार में हो जाएगा। सुनते रहो पहले, सुनते रहो आप ध्यान से। पचास साठ हज़ार में आपका हो जाएगा, आपका जो है दस दिन से पंद्रह दिन के अंदर में आपका महीने दिन में आप सऊदी में रहोगे या दुबई में रहोगे। दुबई की तो बात मैं नहीं करूंगा, सॉरी, ये किसी भी और कंट्री गल्फ में रहोगे। तो आपके दिमाग में क्या आया, वही दो हजार रियाल सैलरी बोल रहा है, इंडिया का चालीस हजार हुआ, हाँ, और ये साठ हजार ही मांग रहा है यार, ये तो दो महीने पैसा निकल जाएगा, चलो एक मेडिकल ही तो कराना है। चलो आपने सोचा कि मेडिकल ही तो कराना है, लेकिन सिर्फ आप अकेले नहीं हैं। अगर एक दिन में पाँच सौ लोग मेडिकल कराते हैं तो ये स्कैम क्या है मैं बताता हूँ। अब एक एजेंट ने दस लोगों को लाया, अब मैं जा रहा हूँ कराने के लिए पेंटर के काम में, तो मैंने भी किसी दोस्त को बोला भाई ऐसी ऐसी बात है, पेंटर के काम में जाना है, दो हजार रियाल सैलरी है, चलोगे? वो भी कहा हाँ भाई मैं भी चलूंगा। वो भी किसी को बोला, तो एक से दो, दो से चार, चार से दस आदमी मिल गए, जुड़ गए। अब हम पहुंच गए ऑफिस। ऑफिस पहुंचने के बाद देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग, भीड़ लगी है। भीड़ तो लगेगी भाई, वाजिब सी बात है कि भीड़ लगनी ही लगनी है। दो हज़ार सैलरी है, अठारह सौ सैलरी है, हेल्पर की बारह सौ सैलरी है। एक्चुअली में क्या है कि सब लोगों को वो मेडिकल के लिए बुलाता है ऑफिस में, आपसे पूछताछ करेगा, हाँ ऐसे कर लोगे, ऐसे कर लोगे, दो मिनट टाइम दिया, चलो ठीक है आ जाओ, मेडिकल करा लो फटाफट। तो ये जो मेडिकल कराते हैं ऑफिस वाले हो या एजेंट आपको लेके जाते हैं मेडिकल कराने के लिए, तो इन लोगों का मेडिकल वालों से सेटिंग होता है। क्यों? जब आप मेडिकल कराने जाओगे ना तो कहेगा तो ठीक है लाइए सात हजार रुपया दीजिए, मैं थोड़ा पर्ची उर्ची करा करके आप यहाँ पे बैठिए पासपोर्ट लेकर के, मैं थोड़ा आ रहा हूँ काम करा के, जल्दी से आपका काम जल्दी से जल्दी हो जाएगा और जल्दी आपका मेडिकल हो जाएगा, घर जल्दी जाना है ना आपको। हमारे दिमाग में आता हाँ यार सही तो कह रहा है यार, जल्दी जल्दी हो जाएगा, इसको देखा हुआ हमको क्या देखा हुआ है। गलत, बिल्कुल गलत। सबसे पहली बात कि उस झांसे में आपको आना ही नहीं है। खुद से एक रुपया भी देना है तो खुद से जाकर के देंगे काउंटर पे और पूछ के देंगे कितना हुआ। समझ गए ना आप? हमेशा मैं बताता हूं और हर बार बताता हूं। तो वो क्या किया, एजेंट आपसे सात हजार रुपया लिए या छह हजार रुपया लिए, आपको तो मालूम नहीं कि उसने क्या मेडिकल में कराया नहीं कराया, आपको पता है? कुछ भी नहीं पता है। उसने बोल दिया हाँ गम के कटा लिया था, मैं दे दिया उसको, काउंटर पे आपका हो रहा है, नंबर आ रहा है, रुक जाइए। तो वो लोग क्या करते हैं मेडिकल वालों का थ्रू, ये लोग जो है तीन नंबर मेडिकल वाले होते हैं। मशीन बैठा लिया, सब कुछ बैठा लिया, थोड़ा ले लिया, अब बोल देते भाई ऑफिस वाले को बोल देते भाई आप सौ आदमी लाओ, हम पर आदमी एक हजार रुपया चार्ज करेंगे मेडिकल कराने का, पर आदमी एक हजार रुपया चार्ज करेंगे मेडिकल कराने का। क्यों? वो नॉर्मल मेडिकल करेगा आपका, नॉर्मल मेडिकल करेगा आपका, आपका ब्लड टेस्ट, ब्लड टेस्ट करेगा, एक्सरे कर देगा, थोड़ा बहुत चेक चाक कर लिया नॉर्मल बेस पे, चलो चलो हो गया। कौन सा आपको जीसीसी लाइसेंस का है वो, मतलब के गमका उमका थोड़ी ना किया है जो कुछ करेगा, क्योंकि आपको तो कुछ पता ही नहीं है कि वो कर क्या रहा है। बस मेडिकल तो कर रहा है। हमारे दिमाग में तो ये है कि जल्दी से मेडिकल हो रहा है भाई, दो हज़ार रियाल सैलरी है, एक महीने में बोला है कि हम सऊदी में रहेंगे दस से पंद्रह दिन से एक महीने के अंदर में। सही बोल रहा हूँ कि नहीं बोल रहा हूँ? बोलो आप, मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूँ या नहीं? अगर मैं एक भी बात गलत बोल रहा हूँ तो आप मेरे को कमेंट में बोल सकते हो, आप मुझे गाली दे सकते हो। अगर मैं सही बोल रहा हूँ तब कमेंट करो और इस वीडियो को इतना फैला दो कि डरे एजेंट लोग कुछ करने से, जिन लोगों को डर है एजेंट लोगों से, उनका डर दूर भगाओ और एजेंट से लड़ना सिखाओ कि हम एजेंट के चंगुल में ना आए, हम ना उसके आगे पीछे करें ना वो हमारे आगे पीछे करे। भाई प्लीज इसको शेयर करो, आप दबा करके शेयर करो, बटन दबा दो शेयर का, शेयर कर दो जहां आपको शेयर करना है, फैला दो इसको। तो दिन भर में मान के चलो अगर वो पाँच सौ लोगों का मेडिकल करा दिया, ठीक है, पाँच सौ लोगों को हर एक अलग अलग ऑफिस से और अलग अलग ऑफिस के थ्रू पाँच सौ लोगों का उसने मेडिकल करा दिया। उसने कितना चार्ज किया पाँच सौ लोगों का, एक हजार के हिसाब से कितना कमाई हुई मेडिकल वालों का, पचास हजार रियाल, पचास हजार रुपया, ठीक है। बाकी के छह हजार सात हजार रुपया किधर गए? बाकी के जो ऊपर के पांच छह हजार रुपया बचे वो कहाँ गए? आधा ऑफिस वाला आधा एजेंट। अब दस आदमी लेके गया एजेंट, दस आदमी एजेंट लेके गया है तो दस आदमी का तीन तीन हजार रुपया ही बचा तो तीस हजार रुपया हुआ। तीस हजार रुपया बचा कि नहीं बचा बताओ तो। और, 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 और एक बात, और एक बात, और एक बात, यहाँ पे कोई वांट नहीं है, कोई दो हजार सैलरी का कोई वांट नहीं है, कुछ भी नहीं है, फेक है। उसने बस चार्ट बना दिया, फेसबुक पे पोस्ट कर दिया और आपको पूरे मोहल्ले में हल्ला कर दिया कि इतना इतना आदमी की जरूरत है। वो फेक है, वो नकली है, वो बिल्कुल नकली है, मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है, <laughs> बिल्कुल नकली है। <laughs> हंड्रेड परसेंट में हंड्रेड परसेंट जो अच्छे आदमी होंगे ना तो वो आपको अलग लेवल, अलग अलग तरीके से बताएंगे, हाँ ऐसी ऐसी बात है, आपको मेडिकल कराना है, बस हो गया है, ठीक है ना। और जो सबसे खराब एजेंट होगा ना, इतना तेल पॉलिश करेगा आपको, अरे आप तो वहाँ यहाँ क्या कर रहे हैं, आप दस हजार के महीना भी नहीं कमाते, वहाँ पचास हजार रुपये महीना कमाइएगा, कोई टेंशन नहीं होगा। इतना आपका दिमाग जो है ना पूरा घुमा देगा। हाँ मैं मानता हूँ यहाँ पे आने के बाद ठीक है, ठीक है, लेकिन वो इतना आपको घुमा देगा कि आपको अपने ऊपर में काबू कर लेगा कि भाई अब मुझे जाना ही जाना है, कुछ भी हो जाए मेरे को जाना ही जाना है। सेम जैसे मैं वीडियो में बताता हूँ आपको कि यहाँ की क्या रियलिटी है, क्या है नहीं है, तो आप लोगों को भी लगता है कि मैं जावेद भाई मुझे बुला लें, वो बुला ले, वो बुला ले, मुझे वीजा मिल जाए। सोचते हो कि नहीं सोचते हो? लाइक ऐसे ही, बट मेरा बताने का अंदाज अलग है, जबकि मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। अगर मैं लाइव मिल गया ना आपको तो कसम से आप फिर आप लाइव जिस दिन मैं आपके थ्रू आपके पास आ गया तो फिर आप बोलोगे जावेद भाई क्या चीज़ है, आप खुद देख लोगे मेरे को। मैं सिर्फ बोलता नहीं हूँ मोबाइल पे, वीडियो के थ्रू बोलता नहीं हूँ, मैं करके दिखाता हूँ, मैं हूँ वैसा। चलो कोई नहीं, ये अलग बात हो गया। तो आप सोचो कि एक एजेंट दस आदमी को लेके गया तो वो तीस हजार रुपया बचाया। अब सिर्फ एक दिन का काम है ये, ये एक दिन का काम है। वो महीने में कम से कम बीस पच्चीस तो उठा के ले ही जाता हो कोई न किसी न किसी को कहीं ना कहीं से। अब सोचो कि वो मेडिकल करा ले, नॉर्मल मेडिकल। अब आप तो सोच रहे हो कि हाँ मेडिकल काम हो रहा है, मेरा काम हो रहा है, मेरा काम हो रहा है। नहीं, उसने नॉर्मल मेडिकल कराया, काम खत्म। अरे तीन महीने के बाद ये लोग कौन ढूंढ रहा है, अरे भाई नहीं आया वीजा, क्या करें, चलिए कोई बात नहीं, गलती हो गया, जबरदस्ती गलती हो गया, वो आपके साथ खेल खेल गया और आप खेलने दे रहे हो। आपने जांच पड़ताल नहीं किया, क्या है अच्छा बुरा कुछ भी नहीं पूछा। दो हजार सैलरी दिमाग में है ना, दो हजार माइंड में आ गया ना, सेट हो गया ना, दो हजार सैलरी है भाई, वो पेंटर के काम है, दो हजार सैलरी है यार, क्या बात है, हम तो जाएंगे ही जाएंगे। यहीं पे आप लोगों की कमी हो जाती है। तो आप लोग अपनी आंख, अपना आंख खोलो। मैं नहीं चाहता हूं कि मैं किसी एजेंट को, किसी ऑफिस वाले को बुरा बोलूं। भाई करते हैं लोग, वैसे किए हैं, मेरे साथ भी हुआ है, मेरे साथ नहीं मेरे खुद के भाई के साथ हुआ है, इसलिए मैं रियलाइज कर चुका हूं, मैं देख चुका हूं। अभी भी पिछली वीडियो मैंने बताया ना, ये देखो यहाँ पे ये आप जो क्लिक करेंगे ना आई बटन ऊपर में, राइट साइड में आई बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको वीडियो दिखेगा, पहली वाली वीडियो मैंने बताया उसमें, ठीक है। और मैं यहाँ पे एक और बात बताना चाहूँगा, आप लोग वीडियो देख के माशाल्लाह मोटिवेट होते हो, इंस्पायर होते हो, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोगों को लगता है कि मेरे पास में वीज़ा रखा हुआ है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है भाई। मैं बहुत, मैं बहुत अलग लड़का हूँ, मैं ढूंढ, मैं कुछ अच्छा लगता है तो कर लेता हूँ, नहीं तो नहीं। जिस चीज़ से मैं ना कर देता हूँ तो बिल्कुल ना कर देता हूँ। मेरा छोटा वाला भाई भी अभी घर पे बैठा हुआ है, अभी उसके लिए भी मैं ढूंढ ही रहा हूँ। जब मेरा भाई नहीं, भाई के लिए नहीं हो पा रहा तो मैं फिर आप लोगों के लिए कहाँ से करूँगा। होगा तो इंशाल्लाह बताऊँगा, ऐसा कोई बात नहीं है, ऐसा तो नहीं है मैं नहीं बताऊँगा, बिल्कुल बताऊँगा, ठीक है। बाकी आप लोग, आप लोग जो है, मैं नहीं बोलता हूँ कि किसी भी एजेंट गलत, कोई भी एजेंट गलत होता है। आप पहले पूछताछ कर लो उसके द्वारा, चार पांच लोग गए हैं, वो कैसे हैं, किस हालात में हैं, अच्छा आदमी है नहीं है, चार पांच लोगों से आप फीडबैक लो, लोगे ले लोगे ना। अभी आपके माइंड में होगा ये सवाल कि हम कैसे पता करें कि एजेंट अच्छा है, वो जो काम करवा रहा है मुझे, सऊदी भेज रहा है या दुबई कतर कहीं भी भेज रहा है, तो वो आदमी अच्छा है भेजने वाला या नहीं। तो आपको कैसे पता लगेगा? उसके थ्रू जो चार पांच लोग गए होंगे मोहल्ले के कहीं से दूर रिश्तेदार, तो आप उनकी फैमिली से पूछो, उससे पूछो, कांटेक्ट करो, उससे बातचीत करो कि कैसा है नहीं है। दस बीस हजार रुपया ज़्यादा ले तो उसको मत देखो, आप जाने दो यार, जाने दो, जो ले लेगा नसीब ने, नसीब तो अपना लेकर ना जाएगा, जो नसीब में लिखा होगा वही ना होगा, ठीक है। जो अभी मांग रहा दे दो। अगर आपको पता चल जा रहा है कि हाँ इनके थ्रू ये, ये काम अच्छा हुआ है, इनको अच्छा काम मिल गया, तो फिर आप काम करा लो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप किसी से पूछे भी नहीं, हाँ बिंदास चले गए, हाँ हाँ काम हो रहा है बस, तो आप फंस जाओगे, ठीक है ना। तो इस, इस, इससे क्या होता है, इससे तो ये एक ये बात हो जाती है कि हमारा पैसा बर्बाद हो जाता है और हमारा हिम्मत टूट जाता है।
तीन महीने की आस में बैठे होते हैं, कब मेडिकल हो, मेडिकल तो हो गया है, अब वीज़ा आएगा, अब मेडिकल तो कंप्लीट है मेरा, वीज़ा आएगा, वीज़ा आएगा। उसके चक्कर में हम लोगों का दिमाग, दिल, दिमाग काम नहीं करता है काम करने के लिए। हम लोग के माइंड में चलता है यार बाहर भी जाना, हम काम भी करें, क्या पता कहीं ड्यूटी पे जाए, कहीं फोन ना आ जाए ऑफिस से। बिल्कुल यही होता है कि नहीं होता आपके साथ? बोलो, बिल्कुल होता है ऐसा। तो आपने मेडिकल करा लिया ना, आप अपना फोकस अपने काम पे रखो, जब जो होगा देखा जाएगा, देखा जाएगा। आपको अपने काम पे ध्यान देना है, काम से पीछे नहीं हटना है। जब तक है इंडिया में तब तक काम करना है भाई, ठीक है। इसमें क्या है कि एक तो आपके पैसे रखे हुए खर्च, रखे हुए पैसे खर्च होंगे, दूसरी बात आपको टेंशन होगा, तीसरी बात आप घर का माहौल देख लो, अगर परेशानी है, परेशानी तो सबके घर में है, जिन जो लोग परेशान है वही बाहर में आते हैं, बिना परेशानी के लोग तो बाहर आते ही नहीं है। मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूँ कि नहीं बोल रहा हूँ, बोलो आप। और तीसरी चीज़ क्या है कि हम जैसा सोचते हैं वैसा अगर हो जाए तो क्या बात है भाई, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर, माशाअल्लाह, क्या बात है, लेकिन वैसा होता नहीं है। कल, कल, हाँ कल, कल एक भाई से मेरी बात हुई थी, मैं अपनी गाड़ी का ऑयल चेंज करा रहा था, तो शायद मेरी वीडियो देखते थे, देखते देखते शायद यहाँ पे आए, मेरे नज़दीक में पाँच नंबर पे, मैं दो नंबर पे, वो पाँच नंबर पे आए हैं, तो मेरी बातचीत हुई थी उनसे, ठीक है। बोलते भाई मैं आपकी वीडियो देख करके बहुत सो सीखा हूँ, उसका उनका कफील अच्छा है, रोज़ाना शाम को उसको ट्रेनिंग देता है, ठीक है। पता नहीं नाम मैं शायद भूल गया हूँ, अगर मैं उनसे मिलूंगा तो मैं वीडियो बनाऊंगा उनके, उनके साथ में, ठीक है। तो मेरा बस यही है तकिया कलाम, सुनो सबकी और करो दिल की या दिमाग की, ठीक है ना। तो आप लोग काम कराओ, अच्छे से कराओ, सोच समझ के कराओ, किसी के झांसे में मत आओ, ठीक है ना। जो आदमी जितना प्यार से बोलेगा ना उतना आपको तोड़ देगा, अंदर से तोड़ देगा। तो प्यार की बोली गई बाढ़ में अपने को क्या है भाई, जो गलत है सो गलत है, सही है सही है। अगर ये मेरा वीडियो कोई एजेंट भी देख रहा है तो आप लोग समझ सकते हैं कि मैंने क्या बोला है या क्या नहीं बोला है। मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ, जो ऐसा कर रहे हैं उनको बोल रहा हूँ, ठीक है। तो फिर दोस्तों शुक्रिया दिल से, आप लोग मेरा सपोर्ट करते हो। अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे तो मैं वीडियो इसके, इस वीडियो के बाद में, ये वीडियो खत्म होने के बाद मैं दूसरी वीडियो नहीं बनाऊंगा मेडिकल वेडिकल एजेंट वेजेंट के चक्कर में। आप लोग बोलोगे तो मैं इसके बारे में और जानकारी शेयर करूंगा, हो सके तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि मेडिकल में आखिर क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकता है और क्या-क्या नहीं होता है, ठीक है। आप बोलोगे तो मैं बताऊंगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, या अल्लाह, बाय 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 बाय।